हेलो दोस्तों, welcome back. आज बेसिकली हम कुछ एक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे जो फाइलें मेरे पास आई हुई है बाय मेल, जिन लोगों ने मुझसे पेड क्लासेस ले रखी है, जिन लोगों ने नहीं ले रखी है, जिनके प्रॉब्लम्स मैं सॉल्व कर सकता हूँ, जिन्होंने मुझे मेल पे कुछ भेज रखा है, उन लोगों की फाइलें हम देख रहे हैं। तो हम फाइलों के साथ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली फ़ाइल जो हमारे पास है हम ले लेते हैं। ये फ़ाइल है हिरेन की, ठीक है। काफ़ी दिनों से काफ़ी ज़्यादा परेशान है और जैसा कि ये एक विंडो पर आपको दिखाई दे रहा है सामने, ये इनकी फ़ाइल है और इसमें इनको कुछ परेशानियाँ आ रही हैं। एक्चुअली इनके हिसाब से तो सब कुछ ठीक है, इनको कोई ख़ास परेशानी आ नहीं रही है, लेकिन इन्होंने जब मुझसे पूछा तो मेरी तरफ से एक रिप्लाई गया था कि मटेरियल्स जो मुझे लगते हैं वो ठीक नहीं है। और अगर मैं डिटेलिंग की बात करूँ या फिर जो बम्प वगैरह इन्होंने यूज़ किया है, ठीक है, उसकी बात करूँ तो टेक्सचर्स पेंट इन्होंने अच्छे यूज़ किए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। प्रॉब्लम मुझे जो दिख रही है वो कलर्स को लेकर, शेडिंग को लेकर दिख रही है। शेडिंग इन द सेंस अगर मैं बात करूँ तो मैं इसे फ़ोटोशॉप में एक बार ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम मुझे क्या दिखाई दे रही है इसमें और किन चीज़ों पे हम काम कर सकते हैं और कैसे कैसे कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि कैसे कैसे कर सकते हैं उसकी तो कोई लिमिटेशन ही नहीं है। क्या क्या कर सकते हैं वो तो सोचना भी बहुत दूर की बात है, लेकिन मुझे जो चीज़ें लगती है हम इनिशियल स्टेज पर कर सकते हैं, लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से कर सकते हैं, चीज़ों को सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से कर सकते हैं। मैं वो बता देता हूँ कुछ चीज़ों में। जैसे पहली चीज़, हम अभी ये कितने परसेंट है, थर्टी थ्री परसेंट जूम है। मैं इसे हंड्रेड परसेंट जूम करना चाहूँगा। हंड्रेड परसेंट में मुझे जो जो कमियाँ दिखाई दे रही है हम उन्हीं को सॉल्व करेंगे। इस हंड्रेड को हम टू हंड्रेड कर लें, फोर हंड्रेड कर लें और फिर कहें देखो ये आपका यहाँ पर टेक्सचर फट रहा है, तो ये कोई सॉल्व नहीं कर सकता। ओके, तो हम बात करेंगे हंड्रेड परसेंट जूम पर, एक्चुअल पिक्सल्स पर, ठीक है। आप नॉर्मली इसे राइट क्लिक करके एक्चुअल पिक्सल्स देख सकते हैं अपनी इमेज को। आ, आता था, था कहीं पर, सॉरी, राइट क्लिक करके आपको मिल जाएगा। आप जब जेड लोगे तो 100% और फिट टू स्क्रीन, तो 100% हम ले लेते हैं। ये है ये मूव टूल, ये आपका जूम टूल था, ठीक है। सिंपली राइट क्लिक करके 100% और वापस आप मूव टूल पे आ जाइए नॉर्मली, ठीक है। अब जो सबसे पहली चीज़ मुझे लग रही है मेरे टेक्सचर्स से रिलेटेड, वो पहली चीज़ मुझे लगती है ब्रश। यहाँ पर जो मुझे टेक्सचर है ये हल्का सा ब्लरिश फटता हुआ सा दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो अब इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? इसका सॉल्यूशन दो है। या तो आपने ये जो बम्प दिया है, ये जो टेक्सचर बनाया है, ठीक है, इस टेक्सचर में आपके पास कहीं कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, या फिर क्या प्रॉब्लम है इसके ऊपर जो आपने दिया है UVW मैप, उसके ऊपर कोई प्रॉब्लम है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे ब्लरिश हो गया, ठीक है, यहाँ पे ये हल्का सा ब्लरिश है। ऊपर मैं देखूँ तो ऊपर भी कहीं कहीं पैचेस में मेरे को हल्का सा ब्लर दिखाई दे रहा है। तो हो सकता है आपने जो फाइल में मटेरियल लगाया है वो ठीक नहीं है, ठीक है। तो ज़रूरत क्या है आपको एक अच्छे मटेरियल को यूज़ करने की, हाई रिजोल्यूशन मटेरियल को। हम फाइल में अभी चेक करेंगे क्या है इसका रिजोल्यूशन और क्यों ये इस तरीके से आ रही है। हम फाइल में अभी चेक करेंगे 3ds max फाइल में, ठीक है। पहली प्रॉब्लम हमें ये दिखाई देती है। दूसरी प्रॉब्लम की हम बात करें, दूसरी प्रॉब्लम हम ले लेते हैं, वो ये किस टाइप का पैच है और ये किस टाइप का पैच है। ये या तो हमारे साथ फ़ोटोशॉप पोस्ट एडिटिंग में हुआ है, ठीक है। और इस मटेरियल के इस पैच की हम बात करें तो इसी मटेरियल में हमें यहाँ पर एक सीम बनती हुई सी दिखाई दे रही है, दिखाई दे रही है एक सीम। आप हल्का सा जूम ऑन जूम और कर लीजिए और देखिए, ये देखिए, हर जगह आपको इस टाइप की एक सीम बनती हुई दिखाई दे रही है। वो सीम आपको नहीं चाहिए, ठीक है, ये सीम नहीं बननी चाहिए, ठीक है। और ओवरऑल इस मटेरियल पे जो आपको शेड्स है वो अच्छे नहीं लग रहे मेरे को, बहुत ही फ्लैट और बहुत ही ज़्यादा डार्क दिखाई दे रहे हैं, तो इस पे हम वर्कआउट कर सकते हैं, ठीक है। और एक और इशू मुझे दिखाई दे रहा है, ये जाली का। ये जाली आ, किसी आयरन मैन से कम नहीं है जो कि हवा में उड़ रही है। तो मेरे पास एक और इशू है जिस पे हम बात कर सकते हैं।
वो है ये जाली। ये हवा में कैसे लटक रही है, इसकी कोई फ्रेम होनी चाहिए, कोई स्टेप होने चाहिए ताकि ठीक ये दिखाई दे। मेरे पास एक और इशू, एक और प्रॉब्लम जो हमें दिखाई दे रही है वो है ये रेलिंग। ठीक है, इस रेलिंग में मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। अगर हमने फ्रॉस्टेड ग्लास की एक रेलिंग बनाई है तो फ्रॉस्टेड ग्लास को लगाया कैसे, मुझे थोड़ा सा ये डाउट है। आ, मैं डाउट कह रहा हूँ, मैं इसे गलत नहीं कह रहा, ठीक है, क्योंकि आजकल रिसोर्सेज और ऑप्शंस इतने मिलते हैं हमें कि लग सकती है, हो सकता है बॉटम में कोई फ्रेम हो जिसमें ये टफन ग्लास हो, फिट किया हो, फ्रॉस्टेड है ना, और हो सकता है यहाँ फ्रंट में हमें किसी तरीके की यहाँ पर स्टड्स लगे हुए नहीं दिख रहे हो, कांच के ऊपर स्टड्स लगते हैं, और ये इनर साइड कोई स्टड्स लगे हो, हो सकता है, ठीक है। लेकिन कॉर्नर्स में मैं चाहूँगा कि कॉर्नर्स में फ्रेम अगर होती या स्टड्स यहाँ शो हो रहे होते हैं तो मच बेटर रहता। तो ये इशू है जो डाउटफुल है, जो माइट भी ठीक हो सकता है, माइट भी चल सकता है, इसमें कोई ख़ास कमेंडेबल चीज़ नहीं है। एक और इशू मुझे दिखाई देता है, यहाँ जो लाइट का डिस्ट्रीब्यूशन है, ये लाइट के डिस्ट्रीब्यूशंस मुझे बहुत ही ऑकवर्ड लग रहे हैं। ठीक है, ये यहाँ पर कुछ अच्छा आ जाता तो अच्छा था, लेकिन ये बालकनी में जो लाइटें लगी हैं इनका डिस्ट्रीब्यूशंस मेरे को बिल्कुल नेचुरल या फिर ठीक नहीं लग रहा। यहाँ मुझे कुछ प्रॉपर आईएस लाइटें लगानी चाहिए थी। एक और इशू है मेरे पास लाइटिंग का। वो लाइटिंग का इशू मुझे ये कहता है कि अगर लाइट सोर्स यहाँ से आ रहा है, इस डायरेक्शन से आ रहा है, जैसे अगर मैं लाइट का डायरेक्शन क्रिएट करने की कोशिश करूँ, अगर मेरे पास लाइट यहाँ से बनती हुई आ रही है, ठीक है, ये लाइट आ रही है मेरे पास, ठीक है, तो यहाँ तो मैं मान लेता हूँ कि मुझे आईएस लाइटों का अच्छा इफ़ेक्ट दिखाई देगा, लेकिन यहाँ मुझे नहीं लगता कि ये आईएस लाइट ज़्यादा दिखाई देगी, क्योंकि ये मेरा मेन लाइट सोर्स इस तरफ से आ रहा है और ये लाइट सोर्स कोई टॉर्च वाली रोशनी नहीं है, ठीक है, ये नहीं, ये लाइट सोर्स यहाँ से नहीं आया। ओके, कंट्रोल एन, ये लाइट सोर्स एकदम टॉप से ही आ रहा है, ये लगभग दोनों तरफ शेडो बन रही है और जैसे कि यहाँ पे हमें ये दिख रही है शेडो बनती हुई, तो मुझे लगता है ये लाइट सोर्स यहाँ से करीब इस तरीके से, इस एंगल से बनता हुआ आ रहा है, ठीक है। तो इस वजह से ये शेडो यहाँ इस टाइप से बन रही है, ठीक है। इस कंडीशन में ये लाइट हो सकती है, दिख सकती है, लेकिन फिर भी सन जब लगता है तो हमें बालकनी में इतनी लाइट्स दिखती नहीं हैं। तो ये जो डे लाइट फीलिंग है ये मेरा कहीं ना कहीं मिस मैच हो रहा है, ठीक है। तो लाइटिंग शेडिंग मुझे थोड़ी सी ऑकवर्ड लगती है और डोर मुझे बहुत आर्टिफिशियल लग रहे हैं। डोर पे वर्किंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर हम रोड की बात करें तो रोड में ये चेकर टाइप का कुछ पैटर्न लगाया है, ठीक है। लेकिन ये जो ऑब्जेक्ट्स इन्होंने लगाए हैं, डॉटेड लाइन है, ज़ेबरा लाइंस, ये दोस्त ऊपर उभरी हुई नहीं होगी, ये पेंटेड होती है बेसिकली, ठीक है। और यहाँ अगर मैं देखूँ तो इसके नीचे ये कैसे फिर से मेरे पास मटेरियल दिखाई दे रहा है जो लगभग इम्पॉसिबल है। ये पापड़ ऊपर कैसे आ गया? ओके, हम्म, इसमें मुझे थोड़ा सा कोई इशू दिखाई दे रहा है कि ये क्या बवाल है, ठीक नहीं लग रहा। और अगर हम बात करें कमियों की तो एक थोड़ी सी कमी मुझे यहाँ दिखाई दे रही है। इस ऑब्जेक्ट की ये जो वाइट लाइट है, वाइट बैलेंस है, वो बहुत ज़्यादा दिखाई दे रहा है। लाइट जो है यहाँ बहुत ज़्यादा बाउंस हो रही है। यहाँ से लाइट ये देखो बहुत ही ज़्यादा बाउंस हो रही है। जहाँ जहाँ ये वाइट डॉट्स मुझे दिखाई दे रहे हैं, ये ये बहुत ज़्यादा बाउंस हो रही है, ठीक है। ये टेक्सचर देखो यहाँ फिर बिगड़ गया। मतलब कमियाँ अगर हम देखना चाहें तो बहुत ज़्यादा है इसमें कमियाँ <clears throat> जो कि सॉल्व करते करते हमें बहुत दिन बीत जाएंगे। जो चीज़ें हो सकती है वो मैं यहाँ पर सॉल्व करके बताऊंगा, बाकी मेरी पेड क्लासेस में इनके सॉल्यूशंस होते हैं, ठीक है। तो अगर मेरी क्लासेस को थोड़ा गौर से और देखें तो हिरेन मेरे हिसाब से प्रॉब्लम्स ये सारी सॉल्व हो सकती है। कुछ नई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने सारी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस बताए हैं, जितने भी मैंने अभी यहाँ पर डिस्कस किए सबके सॉल्यूशन बताए हैं। तो हिरेन मैं तो सजेस्ट यही करूँगा कि मैक्सिमम से मैक्सिमम मेरी क्लासेस जो ली है उनको सिर्फ और सिर्फ मेरे डैशबोर्ड में, मेरी वेबसाइट के डैशबोर्ड में पड़े रखने से कोई फ़ायदा नहीं है। दिन के दो घंटे, ओनली टू आवर्स, मेरी क्लासेस जो होती है वो ज़्यादा लंबी नहीं होती है। आप अगर दिन के दो घंटे निकाल सको डेली उस ट्यूटोरियल्स को फॉलो करने के लिए, पढ़ने के लिए, देखने के लिए, तो आपको समझ आ जाएगा ये प्रॉब्लम्स बहुत कॉमन प्रॉब्लम्स है, बहुत नॉर्मल प्रॉब्लम्स है, सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है आपकी।
ठीक है, बाकी हम फाइल ओपन करते हैं और देखते हैं इनकी फ़ाइल में क्या-क्या हम कर सकते हैं। इन्होंने जो फाइल हमें भेजी है, ठीक है, न्यू प्रॉब्लम्स, रेन, मैक्स। हाँ, I am really very sorry दोस्तों, आ, हमारे जो दोस्त हैं उन्होंने हमें जो फाइल भेजी है वो विदाउट टेक्सचर्स के भेजी है। सिर्फ और सिर्फ एक मैक्स फाइल इन्होंने हमें भेजी है और ये फाइल भी इन्होंने भेजी है मुझे मैक्स के वर्जन न जाने कौन से में, 2021 में आई थिंक इन्होंने फ़ाइल बना रखी है। ठीक है, तो ये बड़ी प्रॉब्लम वाली बात हो गई। 2021 में शायद इन्होंने फ़ाइलें बना रखी है, क्योंकि जब हम फ़ाइल ओपन कर रहे हैं तो हमें इसका जो कोड है, वर्जन कोड, जो फ़ाइल के वर्जन्स होते हैं, वो दिखाया है 22। ठीक है, तो ये 22 है, तो ये मेरे ख्याल से 2020 में फ़ाइल बना रखी है। ठीक है, तो ये जो मैक्स फ़ाइल इन्होंने हमें भेजी है, मैक्स 2020 में भेजी है, जबकि हम 2020 यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो अब क्या किया जा सकता है, देखते हैं। पहली प्रॉब्लम हम इससे लेके चलते हैं। ये जो बाउंस हो रही है, ये मैं आपको समझा देता हूँ बाउंस क्यों होती है। मैंने वैसे अपनी नॉर्मल कुछ क्लासेस में भी काफ़ी बार बताया है, लेकिन यहाँ पे भी मैं बता देता हूँ कि ये बाउंस क्यों होती है। ये मान लीजिए मैंने एक ऑब्जेक्ट लगा रखा है, ठीक है, एज़ यूजुअल मैं हमेशा जो कहता हूँ आप यूज़ कीजिए quick render setting, better result दे देती है, आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको जैसे लगता है, कभी कोई कहता है कोरोना में आपको कोई सेटिंग नहीं करनी पड़ती, तो आपको यहाँ भी किसी तरीके की कोई सेटिंग नहीं करनी पड़ेगी। ठीक है, आप क्विक सेटिंग्स के साथ जा सकते हैं इजीली, और आप नॉर्मल लाइट लगा लीजिए एक बार, वीरे लाइट, ओके, बॉक्स। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप वीडियोस को तसल्ली से देखें, सिर्फ और सिर्फ डाउनलोड करके रखने से काम नहीं बनेगा, क्योंकि मुझे 90% लोग कहते हैं सर मैं आपके सारे वीडियो देखता हूँ, हर एक वीडियो जैसे ही आप अपलोड करते हो मैं उसे डाउनलोड कर लेता हूँ। ठीक है, तो डाउनलोड करने से काम नहीं बनेगा, आपको वीडियोस को देखना पड़ेगा। और यूट्यूब पे जब आप वीडियोस देखते हैं तो उसका डायरेक्टली इनडायरेक्टली बेनिफिट्स मुझे होता है। ठीक है, और वो जो छोटा सा बेनिफिट आपके थ्रू मुझे होता है उसी से मुझे थोड़ा सा और मोटिवेशन मिलता है कि मैं और अच्छे वीडियोस और अच्छा कंटेंट आप लोगों के लिए रेडी करूं। ठीक है, अगर आप नहीं देखेंगे तो कैसे काम चलेगा। फ्री में इस दुनिया में कुछ नहीं होता, फ्री में इस दुनिया में कुछ नहीं होता। ठीक है, अब देखिए हो क्या रहा है, आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आती होगी। आप जब इस व्यू को देख रहे हैं तो नीचे का जो कलर है वो आपके ऊपर के ऑब्जेक्ट के ऊपर रिफ्लेक्ट हो रहा है, जैसा कि हमने इस इमेज में भी देखा था। ये यहाँ से कलर बहुत ज़्यादा ऊपर बाउंस हो रहा है, वाइट कलर ऊपर बाउंस आ रहा है जहाँ जहाँ वाइट दिख रहा है। ठीक है, हालांकि बाकी दूसरे कलर इतने बाउंस नहीं हो रहे हैं, ठीक है, लेकिन जो वाइट कलर है यहाँ का वो ऊपर बाउंस हो रहा है, इस वजह से यहाँ से अनइवन शेडिंग मुझे देखने को मिल रही है। तो ये फाइल हमारे पास है, इसे मैं इंटरेक्टिव ऑन कर लेता हूँ ताकि इजी हो आपको फ़र्क दिखाने में। ठीक है, अब दिख रहा है ये कौन आपको जो बाउंस हो रहा है। अब इसे हमें करना है कंट्रोल। इसे कंट्रोल करने के लिए हमें क्या करना है, अगर हम चाहते हैं कि हमारे बॉक्स के ऊपर ये कंट्रोल हो जाए तो ये आ कहाँ से रहा है, फ्लोर से। कोई चीज़ फ्लोर पे टकरा कर फिर ऊपर उछलती है। अब बॉल होती है, बॉल को जब ज़मीन पे फेंकते तभी वो वापस उछलती है, तो किससे टकरा के उछली है, फ्लोर पर। तो यहाँ पर लाइट फ्लोर पर टकरा कर आपके बॉक्स के ऊपर जा रही है। तो आपको सेलेक्ट करना है आपका फ्लोर, आपको राइट क्लिक करना है और वीरे प्रॉपर्टीज़ में जाना है और जनरेट जीआई को कर देना है कम। ओके, जैसे ही आपने जनरेट जीआई कम किया, दिखा ये हो गया सही। मैं रीज़न कर देता हूँ, ओके, और वापस से इस जनरेट जीआई को एक कर देता हूँ।
क्लोज। अब देखो फ़र्क पता चल गया। तो इस तरीके से हम अनइवन बाउंसिंग को कंट्रोल कर सकते हैं विदाउट मटेरियल्स, मैप्स और दुनिया भर के मतलब ताम झाम किए बगैर। जो होते हैं ना, जो हमें कई बार कई ट्यूटोरियल्स में दिखते हैं, दुनिया भर के ओवरराइड मटेरियल ऊपर लग रहे हैं और हर एक ऑब्जेक्ट के ऊपर एक अलग चीज़ लग रही है, उसके ऊपर हमने डर्ट अलग से यूज़ किया है, उसके ऊपर रिफ्लेक्शन अलग से ओवरराइड डाल दिया है और मतलब हम डिफ्यूज़ अलग कर ले रहे हैं, हम ब्लेंड अलग से यूज़ कर रहे हैं। तो ये दुनिया भर के जो तामझाम है, टेक्निकल जो टर्म्स हैं, हमारी आर्किटेक्चरिंग में काम की है, ऑब्वियसली काम की है। मैं ये नहीं कह रहा काम की नहीं है, लेकिन मैं कह रहा हूँ इनिशियल लेवल पर, बेसिक लेवल पर, जहाँ अभी आप सिर्फ इस टाइप के व्यूज़ ही बना पा रहे हैं, इस इनिशियल लेवल पर अगर आप थोड़ा सा फोकस करें तो कई बेसिक टूल्स हैं हम जिनको यूज़ करके अपनी बेसिक शेडिंग को कंट्रोल कर सकते हैं। क्लियर? तो दूसरी प्रॉब्लम टेक्सचर्स की, ये ब्लरनेस जो आ रही है, माइट बी आपने ब्लरनेस टेक्सचर जो लिया है वो सही नहीं लिया है, उसमें ब्लरनेस ज़्यादा होगी। अब अगर मैं बात करूँ इस टाइप की जो सीम क्रिएट होती है उसके बारे में, ठीक है, तो हम जाते हैं हमारे मटेरियल एडिटर में, ठीक है, डिफ्यूज़ के ऊपर हम ले लेते हैं इस बार एक स्टैंडर्ड बिटमैप। ओके, कोई टेक्सचर लेते हैं जिसमें सीम आ जाए। टाइलिंग बढ़ा के देखें, टू एंड टू। ये तो भैया शरीफों वाला टेक्सचर है, इसमें किसी तरीके की टाइलिंग दिखाई नहीं दे रही। मैं कुछ और ले लेता हूँ। देखिए जिसमें ज़रूरत से ज़्यादा टाइलिंग आपको दिखाई दे उसकी तो बात ही कुछ और है, है ना। चलो हम ले ही लेते हैं कोई अजीब सा टेक्सचर, चलो ये ले लेते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है, हमें काफ़ी ज़्यादा सीम्स दिखाई दे रही है, ठीक है। ये जो सीम्स दिखाई दे रही है, ये हम दो चीज़ें कर सकते हैं। एक तो यहाँ हम यूज़ कर सकते हैं हमारे मिरर्स, तो आप जैसे ही मिरर यूज़ करेंगे तो ये क्या करेगा, दोनों टेक्सचर को आपस में मिरर कर देगा। अब इसमें जो सीम क्रिएट हो रही थी वो बहुत ज़्यादा हो रही थी, इस वजह से ये इस तरीके से आपको फेड आउट होता हुआ दिखाई दे रहा है। बाकी आप यहाँ मिरर यूज़ कर सकते हैं टाइलिंग में, ठीक है। टेक्सचर हम दूसरा एक बार यूज़ करके देखते हैं जिसमें हम थोड़ा सा और डिटेल में समझा सकें। ऑल मैप, ओके, हाँ ठीक है, इसमें हमें दिखाई दे रही है ये सीम। इसे कंट्रोल करने के लिए आप मिरर यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आपने जैसे ही मिरर यूज़ किया, क्या हुआ, इसने इस इमेज को फ्लिप करके इसके पास रख दिया और ये इस टाइप की आपकी बन गई एक लूपनेस, ठीक है। अब इसे हम दूसरे तरीके से भी सही कर सकते हैं। किस तरीके से? फ़ोटोशॉप में। अब फ़ोटोशॉप में हम कैसे कर सकते हैं, आप उठाइए अपने इस टेक्सचर को, आपका ये जो टेक्सचर है dash dot J P G, okay, इसे हमने लिया था, ये रहा, ओपन विथ फोटोशॉप। ओके, इस सीम को ख़त्म करने के लिए आपके पास एक ऑप्शन है, आप इसे लेयर में कन्वर्ट कीजिए, क्रॉप टूल यूज़ कीजिए। आप क्रॉप टूल में इसे थोड़ा सा बड़ा एरिया बना दीजिए। इस इमेज को जब आप डबल टाइलिंग करते हैं तो क्या होता है, ये इस तरीके से प्लेस होता है, ठीक है, और जब ये नीचे जाता है तो इस तरीके से प्लेस होता है, ठीक है। इसके टॉप और बॉटम में तो मुझे सीम में कोई प्रॉब्लम लग नहीं रही है, ठीक है। अगर मैं देखूं मेरे इस पार्ट में तो इस पार्ट और इस पार्ट में प्रॉब्लम लग रही है। तो प्रॉब्लम मेरे पास कहाँ है, मेरी इमेज के इस पार्ट पे और इस पार्ट पे, क्योंकि ये दोनों एरियाज आपस में सेम नहीं है। और इसी वजह से जब हम इसकी लेफ़्ट और राइट में कॉपी कर रहे हैं तो ये सीम दिखाई दे रही है, ठीक है। तो अब इसका सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन दो तरीके से हो सकता है। पहला तरीका, आप ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है इस पूरे को लीजिए, इसकी कॉपी कीजिए, ठीक है। तो इसकी कॉपी कैसे होगी, कंट्रोल जे से आप इसकी कॉपी कर सकते हैं, कंट्रोल जे, ठीक है, इसकी कॉपी हो गई, ये रहा, ठीक है। इसे सीधे सीधे आप कंट्रोल टी कीजिए और फ्लिप कर दीजिए हॉरिजेंटल। तो अब ये क्या, हॉरिजेंटल फ्लिप हो गया। तो हुआ क्या, इसका ये जो पार्ट था ये पार्ट अब यहाँ पर आ गया और इसे आप इस पर रख दीजिए। हुआ क्या, अब अगर मैं इस इमेज को देखूं तो ये इसके ऊपर फिट हो गया, ओवरलैप हो गया। अब अगर मुझे इसमें, इसके सिलेक्शन में यहाँ पर ये एज दिखाई देती है, ठीक है, हालांकि ये इतनी नोटिस में नहीं आएगी जब आप टाइलिंग बनाएंगे तो, ठीक है, ये वाली लाइन इतनी नोटिस में नहीं आएगी, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि नहीं ये तो नोटिस में हो रही है, तो आपको क्या करना है, इस पर हल्का सा एक इरेज टूल चला देना है, हल्का सा, ठीक है। फ्लो को आप कम कर सकते हो, और यहाँ पर स्मूथ ब्रश यूज़ करना, हार्डनेस हंड्रेड परसेंट नहीं, हार्डनेस ज़ीरो परसेंट मतलब स्मूथ। मेरे अंदर हार्डनेस बिल्कुल नहीं है, मतलब मैं स्मूथ नेचर का हूँ, ठीक है। तो हार्डनेस ज़ीरो परसेंट मतलब एकदम स्मूथ ब्रश। और यहाँ से इसे हल्का सा रेंडर कर दो, रिमूव कर दो, ठीक है। तो ये जो लाइन बनती हुई सी आपको दिखाई दे रही थी, ये यहाँ से गायब हो जाएगी। क्लियर? मैंने इस इमेज को फिर से सेव किया जिस कंडीशन में थी, क्रॉप टूल वापस से लिया, ओके क्लियर। मैंने इसे कर दिया फ्लैटन, ओके, वापस जेपीजी बन गई, क्लोज एंड सेव। मैक्स में आ जाते हैं हम, कैंसिल। ये इमेज यहाँ पर क्या हो गई, ऑटो अपडेट हो गई। अब देखो हमने इसे टाइल ही रख रखा है, टाइल ही है, हमने इसे मिरर नहीं किया है। और हॉरिजेंटल में आने वाली जो भी सीम थी वो सब क्या हो गई, एकदम क्लियर हो गई। वर्टिकल में माइट भी मुझे इसमें हल्की सी सीम की रिक्वायरमेंट लग रही है, तो वर्टिकल में भी हम सेम इसी तरीके से टेक्सचर पर क्रिएशन कर सकते हैं, सीम को हटा सकते हैं, क्योंकि अभी इसमें क्या सीम, ये वाली जो चीज़ है ना, ये बॉटम वाली, ये दिखाई दे रही है, तो इसको भी हम फोटोशॉप में सेम इसी पैटर्न पर काम कर सकते हैं, तो हमारी वर्टिकल सीम भी क्लियर हो जाएगी। बाकी आपके पास एक और ऑप्शन है, आप नेट से जब भी इमेजेस डाउनलोड करें, जैसे हमने गूगल से इमेज डाउनलोड की या टेक्सचर डाउनलोड किया, तो आप सीमलेस टेक्सचर्स ही सर्च करें। सीमलेस टेक्सचर्स मतलब जिसमें सीम नहीं बनेगी। टूल्स में आप सर्च करें लार्ज इमेजेस। ओके, तो आई थिंक आपको क्लियर हुआ होगा कि आ, ये जो कुछ एक प्रॉब्लम है इस सीम की और इसकी, ये बाउंसिंग की कैसे दूर हो सकती है। टेक्सचर्स अच्छे यूज़ करें, यहाँ पर आप यूज़ करें तो ढंग की जाली यूज़ करें ताकि ठीक है, यहाँ पे आप जाली यूज़ करें तो ढंग की जाली यूज़ करें ताकि बेसिकली यहाँ आ, ये लटकती हुई ना दिखाई दे। I S लाइटें आप यूज़ करें तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे यूज़ करना है, मैंने बहुत बार बताया है I S light use करने का तरीका। तरीके से सिर्फ आपको I S light लेना है, यहाँ प्लेस करना है, लाइट यहाँ होगी, इफ़ेक्ट आपकी वॉल पे आना चाहिए। I S light में यहाँ फाइल लेनी है आपको, जो आपके पास I S files होती हैं। ठीक है, I S file को लेना है, जैसे मैंने डाउनलोड्स में कुछ कर रखी होगी, या इसमें इसमें कोई पोलार्ड रखती है तो मैंने इसे ले लिया। बस रियलिस्टिक में अगर मैं देखूं तो ये इस टाइप से लाइट आ गई, ये इस तरीके से आ जाएगी। इंटेंसिटी हम यहाँ से कम कर सकते हैं। अब मुझे नहीं आता समझ में कि ये इतनी बेसिक चीज़ें क्यों सॉल्व नहीं हो रही, क्यों हम इन्हें प्रॉपर तरीके से सेट नहीं कर रहे। वॉल पे इफ़ेक्ट अच्छा दिखाई देगा, आपके पास ऊपर फ्लोर होगा तो उस पर इफ़ेक्ट दिखाई देगा। I S lights आपको प्रॉपर यूज़ करनी है। ये देखो ऊपर दिखाई दे रहा है, ये वॉल पे दिखाई दे रहा है, नीचे दिखाई दे रहा है, सब जगह ये इफ़ेक्ट हमें अच्छे से दिखाई दे रहा है। हम जब लगाते हैं हमारी फाइल में तो वो क्यों नहीं दिखाई देता, वो आपको देखना है, आपकी क्या गलती है वो आपको ढूंढनी है। ओके, तो I hope आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई होगी। मैं अपनी कुछ पेड क्लासेस के बारे में एक बार बता दूं, क्योंकि लास्ट टाइम काफ़ी बार मुझे बोला था मेरे व्यूअर्स ने, मैसेज भी आए थे कि इंटीरियर्स की भी कुछ मैं ऑफ़र में अपनी क्लासेस दे दूं। तो कुछ इंटीरियर की क्लासेस है जो टिल लॉकडाउन मैंने ऑफ़र में रखी है। ये कुछ क्लासेस है प्रोजेक्ट वन, टू, थ्री एंड फोर। इनको आप ले सकते हैं, देख सकते हैं और इनका यूज़ कर सकते हैं आराम से। इनमें आपको मैक्स फाइल साथ में मिलती है प्रोजेक्ट की, मॉडलिंग इनमें इंक्लूड नहीं होती है। और पर प्रोजेक्ट की कॉस्ट सेवन हंड्रेड है। सेवन हंड्रेड में आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है इन ट्यूटोरियल्स को देखने का, आप कितनी बार भी देख सकते हैं। मैक्स फाइल मिलती है, मोबाइल ऐप है जिसमें आपको डाउनलोडिंग का ऑप्शन मिलता है, ऑफलाइन सेव करने का। प्लीज़ इस चीज़ को अच्छे से समझिए, ऑफलाइन वीडियो सेव हम जैसे यूट्यूब में सेव करते हैं, मैंने क्लिक किया ऑफलाइन, वो मोबाइल ऐप में सेव हो जाता है। हम वहाँ से निकाल के सिस्टम पे लेगा के प्ले कर सकते हैं क्या उन वीडियोस को? नहीं ना।
तो ये आपको ऑफलाइन सेव का ऑप्शन देता है CAREER HACKS ऐप में, ताकि आपका नेट बार बार यूज़ नहीं हो। क्वालिटी वही रहेगी वीडियो की, आप उसे एंड्रॉयड डिवाइसेस पर प्ले कर सकते हो, स्क्रीन कास्ट कर सकते हो, टीवी पर प्ले कर सकते हो, अमेजॉन फाइव फायर स्टिक से प्ले कर सकते हो, स्मार्ट टीवी पर प्ले कर सकते हो, और लैपटॉप्स, लैपटॉप्स पर आप माई फ़ोन के थ्रू कर सकते हो। अगर आप विंडो 10 यूज़ कर रहे हैं तो माई फ़ोन ऐप होती है, इससे आप अपने मोबाइल को सिंक कर लीजिए। ठीक है, इससे आप अपने मोबाइल को सिंक कर लेंगे तो यहाँ पे आप उसकी स्क्रीन को देख सकते हो, मतलब आराम से यूज़ कर सकते हो, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आप मल्टीपल यूजेस कर सकते हो, हर स्क्रीन पर, हर डिवाइस पर उसे आराम से यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, तो अब हमारे पास जो नेक्स्ट फाइल है हमारे पास वो है राजेश पांचाल की, इसे देख लेते हैं। ओके, एक्सट्रैक्ट हो चुकी है, राजेश मैक्स फाइल ओपन। ठीक है, ओके, ये हमसे पूछा था कि हमारी सिस्टम लेना है या गामा मतलब फाइल का लेना है, और अब वीरे वर्जन में कुछ चेंजेस था तो वो चाहता था कि हम उसे चेंज कर दे या ना करें। तो हमने नए वीरे या जो भी वीरे के वर्जन्स में वेरिएशन था उसके अकॉर्डिंग चेंजेस एक्सेप्ट किए, ओके किया, और ये फाइल हो गई हमारे पास ओपन। ठीक है, स्टैंडर्ड व्यू, ओके, लाइटों का प्लेसमेंट अच्छा खासा इन्होंने किया है। ये तो मेरी ही पेड क्लास है और इन्होंने मेरी पेड क्लास के अकॉर्डिंग काम भी आई थिंक किया है कुछ कुछ। ठीक है, देखते हैं इनको परेशानी क्या आ रही है। इनके अकॉर्डिंग इनका जो आउटपुट आ रहा था वो बहुत ही ज़्यादा डार्क, एकदम ब्लैकिश आ रहा था। तो एक बार को तो हम इसका ड्राफ्ट रेंडर करके देख लेते हैं। ओके, फ्रेम बफर एक बार देखते हैं हमने इसे रेंडर कैसे किया, एक बार डायरेक्टली रेंडर करके देखते हैं। आ, सबसे पहली प्रॉब्लम इसमें है आउटपुट पाथ को लेकर। बेसिकली ये प्रॉब्लम कई बार आपको आती होगी, फाइल ओपन एरर। ये प्रॉब्लम आती है आउटपुट पाथ से रिलेटेड। साफ लिखा है आउटपुट पाथ, मतलब आप जो रेंडर कर रहे हैं उसको सेव करने का ये जो पाथ होता है ये डी ड्राइव में आपको नहीं मिल रहा। अब ये नहीं मिल रहा तो इसे आप ऑफ कर दीजिए। अब रेंडर करके देखिए। ओके, ये फ्रेम बफर में रेंडर नहीं किया हुआ है, ये बेसिकली रेंडर किया है इन्होंने मैक्स की स्टैंडर्ड विंडो में। ओके, तो एक बार देखते हैं बिल्डिंग लाइट कैश में क्या आ रहा है।
ओके, आउटपुट के नाम पर इनके कुछ भी नहीं आ रहा, जैसा ये कह रहे थे एकदम ब्लैकआउट हो रहा है। तो चलो थोड़ा सा इससे लड़ लेते हैं और देख लेते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ है। कैंसिल, ओके ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक्स्ट्रा टेक्सचर वगैरह की मुझसे डिमांड कर रहा था, तो मैं इसे रेंडर एलिमेंट्स एक बार ऑफ कर देता हूँ, क्योंकि मेरे लिए प्रायोरिटी है कि रेंडर आए। उसके बाद हम देखेंगे रेंडर एक्स्ट्रा एलिमेंट जो है रेंडर के वो कैसे यूज़ करना है। ठीक है, इस सेटिंग्स में हमें किसी तरह की कोई दिक्कत लग नहीं रही है। मटेरियल मुझे व्यूपोर्ट पर सारे दिखाई दे रहे हैं। आ, फिर भी हम चाहे तो इन टेक्सचर्स को एक जगह कॉल कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि अभी जैसे हम देखें फाइल रेफरेंस एसेट मैनेजर ये सब फाउंड आ रहे हैं। तो मेरा हमेशा कहना होता है कि ये ओके लिखा आना चाहिए, फाउंड नहीं आना चाहिए। तो जितने भी यहाँ पर एसेट्स हैं उनको मैं एक फ़ोल्डर में शिफ्ट कर लेता हूँ। यहाँ से यहाँ तक के सारे मैंने टेक्सचर्स लिए और इसके मैप्स वन नाम के एक फ़ोल्डर में पेस्ट कर दिए। Replace, okay no problem. Location copy, asset tracker कहा गया, हाईलाइट ऑल, सेट पाथ, और यहाँ से हमने दे दिया पाथ। ओके, ये सब ओके हो जाने चाहिए। ग्रेट, अभी भी फाउंड है। फिर से हम लेते हैं हाईलाइटेड, सेट पाथ, मैप्स नाम का लोकेशन से था। ओके, देखिए जब तक ओके नहीं होता तब तक आपको हार नहीं माननी है। आपका ओके नहीं हो रहा मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलत हो रहा है। अब सब ओके आ गए, ठीक है। टेक्सचर्स आपके ओके है, रेंडर एलिमेंट आपको नहीं चाहिए। सेटिंग्स में हम देख लेते हैं अगर कुछ डिफरेंट कर रखा हो तो। यहाँ मुझे कुछ गलत नहीं लग रहा है। लॉग विंडो में कर लेता हूँ ऑन, ठीक है, ऑलवेज ऑन रखता हूँ ताकि मुझे पता चले कि प्रॉब्लम फाइल में अगर आ भी रही है तो क्या आ रही है, क्योंकि लॉग विंडो बहुत अच्छी चीज़ होती है। अनेबल जीआई है, आईरेडियंस है, मीडियम क्वालिटी लिया है इन्होंने, कोई दिक्कत नहीं। मोड इन्होंने लिया है फ्रॉम फाइल। एक्चुअली जब हम रेंडर करते हैं तो फ्रॉम फाइल से लेने की ज़रूरत नहीं होती। आपने अगर रेडियंस मैप कहीं पर सेव कर रखा है, उसे कॉल कर रहे हैं तो बात अलग है। लेकिन यहाँ पर मुझे रेडियंस मैप नहीं दिखाई दे रहा, मेरे पास सिर्फ वीरे प्रॉक्सीज और एक आई एस फाइल, ठीक है, ये दो ही चीज़ें मेरे को एक्सटर्नल लिंक में दिखाई दे रही है, जो प्रॉक्सी है वीरे मैश और आई ई एस फाइल, ठीक है। रेडियंस मैप इन्होंने सेव नहीं कर रखा है, तो यहाँ से हमें फ्रॉम फाइल नहीं लेना है और हमें सिंगल फ्रेम लेना है। लाइट कैश अगर हम देखें स्टिल है, सब डिवीज़न बहुत ज़्यादा है, हालांकि इतने ज़्यादा सब डिविजन्स की हमें नीड नहीं होती, फास्ट रेंडर हो जाए इसलिए मैं इसे एक बार बीस कर रहा हूँ, ओनली फॉर ट्वेंटी। बाद में हम देखेंगे इसमें थाउजेंड देना है या क्या देना है, वो तो ट्यूटोरियल पे मैंने बता रखा है। फ़िलहाल मैं इसे सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी करूँगा, ठीक है, जो मुझे बहुत ज़्यादा लग रहा था। ये मीडियम की जगह मैं इसे एक बार लो ले लेता हूँ, इनफैक्ट कई बार मैं वेरी लो भी ले लेता हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे आउटपुट देखना है कि आ रहा है या नहीं आ रहा। क्वालिटी तो इसकी इंक्रीज़ कर ही देंगे। ओह, ये डिविजन्स जस्ट फॉर प्रीव्यू हम इसे चेंज कर देते हैं ताकि जल्दी से हमें दिखाई दे। हम देख लेते हैं कहीं और कोई अजीब सी सेटिंग ना कर रखी हो इन्होंने जिस वजह से ये ब्लैक आ रहा हो, ठीक है। बाकी किसी तरीके की सेटिंग्स मुझे नहीं लगती परेशानी वाली। और इन्वायरमेंट में देख लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा इफ़ेक्ट्स तो नहीं डाल रखे और इधर एक्सपोजर वगैरह तो नहीं है, ठीक है। अब हम करते हैं इसे रेंडर और देखते हैं कि क्या अब रिज़ल्ट आ रहा है, ठीक है। अब रिज़ल्ट आ गया। तो देखिए आपने जो सेटिंग्स कर रखी थी रेडियंस मैप में, एक आपने इशू था कि आपने फ्रॉम फाइल कर रखा था और लाइट कैश आपने बहुत ज़्यादा कर रखा था, और जो आपके पास क्या कहते हैं इनडायरेक्ट इल्यूमिनेशन वो भी ज़्यादा कर रखा था। लेकिन मैं ये क्लियर कर दूं कि इनडायरेक्ट इल्यूमिनेशन जो है आपका रेडियंस मैप और इसकी वैल्यू से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। आपने मीडियम कर रखा था, हम अगर ये सेटिंग वापस से भी यही कर दे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप रेंडर करेंगे तो आपको रेंडर में रिज़ल्ट दिखना लगेगा, बस होगा ये कि वो थोड़ा सा स्लोली हो जाएगा। अब यहाँ बेसिकली आपको क्या एरर दे रहा है, लाइट कैश जनरेट होने में बहुत टाइम ले रहा है, ठीक है, और वो चीज़ आपको यहाँ अपडेट नहीं दिखाई दे रहा। लॉग विंडो कहाँ है हमारी, लॉग विंडो वीरे की लॉग विंडो कहाँ है, ये रही।
देखिए, अगर हम लॉग विंडो की बात करें तो यहाँ पर बहुत सारे अनसपोर्टेड मटेरियल्स ये दिखा रहा है, और इन अनसपोर्टेड मटेरियल में क्या है, ये ग्लॉसीनेस से रिलेटेड बता रहा है कि अनसपोर्टेड है। वो इसलिए क्योंकि ये हो सकता है पुराने वर्जन में बनी हुई थी और अब न्यू वर्जन में आ गई, तो इस वजह से ग्लॉसीनेस और रिफ्लेक्शंस की कैलकुलेशन प्रॉपर नहीं कर पा रहा है और रेंडर नहीं हो पा रहा। तो इसलिए हम इसे ज़्यादा परेशान न करके यहाँ से या तो रे ट्रेस आप बंद कर दीजिए या फिर ग्लॉसी रेज आप बंद कर दीजिए। ग्लॉसी रेज हम बंद कर देंगे तो आई थिंक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये कुछ बेसिक परेशानियाँ होती है जो आपको फेस करनी पड़ती है फ़ाइल में, और ये हमेशा नई तरीके की परेशानी आपको फेस करने को मिलेगी। ये किसी और की फ़ाइल में हम पर कर रहे हैं अभी फेस, हमें ये खुद की फ़ाइलों में भी परेशानियाँ फेस करने को मिलती है। ठीक है, ओके, तो ये रेंडर हुआ है, आ, ठीक है, बढ़िया है, कोई कोई दिक्कत नहीं है। डार्कनेस इतनी मुझे लग नहीं रही है जितना कि उन्होंने कहा था। जो प्रॉब्लम थी आपके सेटिंग्स में कुछ एक प्रॉब्लम थी, बाकी इतनी कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं थी। लाइट जो ओवर एक्सपोजर है उसे आपको कंट्रोल करना है। ये एरिया आपका ज़रूरत से ज़्यादा बर्न हो रहा है तो इन लाइट्स को आपको कंट्रोल करना है। ठीक है, तो आप जाएँगे लाइट्स में, ओके, इंटेंसिटी इसकी आपके पास है वन थाउजेंड, आप इसे फाइव हंड्रेड कर दीजिए, हाफ कर दीजिए। ठीक है, ये आपकी कम हो गई इंटेंसिटी। देन नॉइज़ वगैरह सब हो ही जाएगी रिमूव। ये इंटेंसिटी भी आपको ज़्यादा लगती है तो उसे कम कर सकते हैं हम। और ओवरऑल कलर सैचुरेशन भी मुझे लगता है ज़्यादा है तो इसे हम कम कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ हमें सैचुरेशन मिलती है, इसे हम थोड़ा सा कम कर सकते हैं सैचुरेशन को, तो कलर्स थोड़े से स्मूथ और सॉफ्ट और आने लगेंगे। ठीक है, बाकी सब चीज़ें आपने कर रखी है, अच्छे से सीख रखी है, कहीं कोई दिक्कत नहीं। बस आपने ज़रूरत से ज़्यादा रेंडर सेटिंग्स कर रखी थी जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। आप इसे थोड़ा सॉफ्टली कीजिए, तो फास्ट रेंडर होगा और सही आउटपुट भी आएगा। ठीक है, थोड़ा सा ब्राइट अगर मुझे और करने की रिक्वायरमेंट लगती है तो यहाँ जैसे कि आपने कलर मैपिंग एंड गामा ले रखा है 1.25, इसे पर इसे आप 1.5 कर सकते हैं। ठीक है, और इसका हम रीज़न रेंडर करके देख सकते हैं, जो जो हमने चेंजेस किए उसके अकॉर्डिंग हम इतना सा रेंडर कर लेते हैं ताकि हमारे चेंजेस हमें दिख जाएं। ओके, तो ठीक है, मुझे फ़र्क दिखाई दे रहा है और ये सही भी लग रहा है फ़र्क। बेसिकली यहाँ कलर सैचुरेशन बहुत ज़्यादा आ रही थी और यहाँ थोड़ी सी स्मूथ हो गई है, थोड़ा सा नॉर्मल हमें इम्पैक्ट दिखाई देने लगा है। यहाँ जो बर्ननेस आ रही है, कलर की सैचुरेशन आ रही है, उसे हमें कंट्रोल करना है। तो लाइट के कलर्स, ये जो आपने यहाँ लाइट का कलर्स ले रखा है, इसे आपको थोड़ा सा और सॉफ्ट लेना पड़ेगा ताकि यहाँ आपके पास सॉफ्ट रिजल्ट आए। ठीक है, और ये भी ठीक लग रहा है कलर्स वगैरह। तो बेसिक ये एक करेक्शंस है जो आपको करने हैं और इनको करते रहेंगे तो इम्प्रूवमेंट और अच्छे आपको मिल जाएंगे। Okay, so thanks for watching. Next video में हम फिर से कोई दो फाइलें लेंगे जो हमारे पास पड़ी है। ओके, इस वीडियो में इतना ही, अननेसेसरी काफ़ी लंबा हो रहा है। Okay, bye, thanks for watching.